हलो दोस्तों, मैं पुनम आप सभी का क्रेव किचन में स्फागत करती हूँ अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आएं, तो मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलना आज हम वेज मुमोस बना रहे हैं, तो आईए देखते हैं, इसे कैसे बनाते हैं मुमोस बनाने के लिए जो इंग्रीडियन्स हैं, यह मैंने एक कप मैदा लिया है, यह कैबेज लिया है, मैंने इसे बहुत बारिक सा चौप कर लिया है, यह गाजर है, इसे भी चौप कर लिया है, शिमला मिर्च को बारिक चौप कर लिया है, एक बड़ा प्याज मैंने लाहुआ लसुन, बारिक कटी हुई हरी मिर्ज, ये मैंने एक चमच लिये हैं, साथी मैंने मसालां एक पेकित लिया है, इसे डालने से हमारा जो मुमोस का अंदर का मसाला है, वो बहुत ही टेस्टी बन जाता है, उसी के साथ नमक हम अपने टेस्ट के hey साब से डालेंगे, और धोड़ा सा ओईल हमें सबजीयों के लिए प्राई करने के लिए हैं mock dus शेटरा परिमिनला के लिते हैं उसके लिए मैंने कड़ाई को गैस पें चड़ादिया है उसमें मैं इक चमछ तेल डालोंगी एक बड़ा चमछ माझ Act तोड़ासे गरम हो जाए तेल. फिर हम उसमें डरी लासून डालेंगे लसुन को थोड़ा से हम लाएंगे अच्छे से. पिर फिर एकेक करके हम अपनी सारी सबजियां इसमें डालेंगे. यह जा रहा है कैबेज, कैबेज के साथ ही हम अपनी गाजर डाल देते हैं, शिम्ला मिल्च, प्याज, प्याज भी फ्रेंग्स मैंने पहले नहीं डाला है क्योंकि हमें इसे ज्यादा लाल नहीं करना है, यह थोड़े से अच्छे से मिक्स हो जाएं, फिर इसके अंदर हम जो हमारा पनीर है वो डालेंगे, इसमें मैं थोड़ा सा नमक डाल देती हूं, सबजी के हिसाब से अपने टेस्ट से नमक डालेंगे, काली मिर्च और जो हमने यह मसाला है मैजिक लिया है यह भी हम डाल दे के, गैस को मैंने थोड़ा सा स्लो कर दिया है, यह पूरा पैकेट में डाल रहे हूं इसके अंदर, फाइनल हम अपना पनीर डाल रहे हैं इसमें, और दो मिनिट के लिए इसलो गैस पे मैं ऐसे ढख दूँगी, जादा देर नहीं करला हैं हमने छिर्फ विमिनिट के लिए मैं इस के अंदर देती हूं, इसमें दुक दीआ है दो मिनिट बाद मैं गैस बंद कर दूँगा, आईए हम इसका मुमोस का बैटर अब बना लेते हैं, मैंने मैदा एक बाउल में ले लिया है, थोड़ा सा इसमें मैं नमक डालूगी, और फिर इसमें पानी थोड़ा थोड़ा पानी डालके इसे हम गूंद लेंगे, हमने इसका एक अच्छा सा बैटर बना लेना है, ना 10 मिनिट के लिए रेस्ट के लिए रख देना है, ताकि फिर हमारे मुमोस अच्छे बने, फ्रेंट्स मैंने इसे पांच मिनिट तक गूंद लिया है, और ये अब एक अच्छा सा इसका डव बन गया है, इसे मैं थोड़ा सा ओईल लगा के 10 मिनिट के लिए इसे ढख के रख हुए 10 मिनिट हो चुके हैं, मैंने उसके ऐसे इस साइस के बॉल बना लिये हैं, इसे अब हम थोड़ा सा सुपका मैदा लगा के बेल लेंगे, इसे हमने पतला बेलना है, इसे हम बेल लेते हैं, ज्यादा मोटा नहीं रखना है, पतला सा बेल के फिर इसके हम स्टफ करेंग अब देख सकते हैं ये धाई 3 इंच का ऐसे रोटी जैसे बन गया है अब इसी को ऐसे रखते हुए ही मैं इसके अंदर अब फिलिंग डालती हूँ एक चमच के करीब हम इसमें फिलिंग डालेंगे और फिर इसे ऐसे थोड़ा सा ट्विस्ट करकर के हमने इसे फोल्ड करना है इस तरह से इस तरफ से कर लिया फिर इस तरफ से थोड़ा करते हैं पूरी तरह से हमने इसे ट्विस्ट करकर के फोल्ड करते हुए इसे बंद करना है और फाइनल हम इसे उपर से पैक कर देंगे और ऐसे गोल घुमा के इसे थोड़ा सा इसे दबा देंगे दूसरा बनाते हैं सिर्फ फ्रेंग्स आपने इसे थोड़ा पतला बेलना है इसे यह हो गया है अब इसमें एक चमज हम फिलिंग डालेंगे और इसे ऐसे थोड़ा सा ट्विस्ट से फोल्ड फोल्ड करके करना है इस तरफ से अब फिर उपर से इसे दबाके खुड़ा सा इसे घुमा लेंगे और इसे ऐसे बत कर लेंगे तो इस तरह से हमने सारे हमें अपने जो हैं बैटर तयार्र जो मोमोज बनाने हैं हमने पूरे तयार करके अब लिए मुए अब नबचार्ण फिर हम इने steam करें obliter Behrens में moumoz को इड़ी बोट में steam करने वाली हो तो मैंने इड़ी बोट में ऐसे पानी डाला है पानी के साथ मैंने एक निम्बु उसमें डाल दिया है और मैं अपना जो इड़ी बनाने का बरतन है इसा थोड़ा सा ग्रीज कर लेती हूं और फिर इसी के उपर मैं जो मुमोज हमने बनाए थे वो एक एक ऐसे रख के इन्हें 10 मिनिट के लिए हम स्टीम कर लेंगे इसे मैं अब आट में रखती हूँ और इसे उपर से डखकन दे देंगे 10 मिनिट के लिए इन्हें हमने स्टीम करना है 10 minute बाद हम देखते हैं कि momos कैसे बने, 10 minute हो चुकी है, गैस को मैंने आफ कर दिया है, अब इसे हम खोल के देखते हैं कि momos कैसे बने हैं, आप देख सकते हो, ये ऐसे बन के तयार हो गए है, इसे गरम गरम खाने में ही मज़ा आता है, Friends हमारे momos तयार है मैंने इसे plate में डाल दिया है और आप भी मेरी इस recipe को try करना और मुझे जरूर बताना कि आपको मेरी recipe कैसे लगी और Friends मेरे channel को सबस्क्राइब करना मत भूलना